नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, Microsoft Word की प्रैक्टिकल क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त डीके वर्मा। दोस्तों, ये वीडियो नंबर 12 है जिसमें हम आपको बताएंगे किस तरह से आप Microsoft Word में सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट को टाइप करके आप किसी भी तरह की symbol को आप इंसर्ट कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं यहाँ आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो आप अभी देख रहे हैं ये एक टेक्स्ट है, लेकिन दिखाई दे रहा है symbol में। ये है symbol लेकिन लिखा हुआ है टेक्स्ट में। दिखाई दे रहा है symbol, लिखा हुआ है टेक्स्ट में, और है भी टेक्स्ट लेकिन दिख रहा है symbol. ये क्या मामला है तो मैं समझाता हूँ। देखिए, जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो हम चाहें तो इसको कॉपी कर सकते हैं और कहीं पर पेस्ट कर सकते हैं। हम चाहें तो इसकी कलर को चेंज कर सकते हैं, हम इसकी कलर को Microsoft Word में चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये दोस्तों ये एक टेक्स्ट है, ये एक टेक्स्ट है। जिस तरह से एक टेक्स्ट को आप डिजाइन कर सकते हैं उसी तरह से आप इस शेप को डिजाइन कर सकते हैं। नहीं समझे? जैसे देखिए, Microsoft Word में अगर आप कुछ लिखते हैं, आपने लिखा एप्पल, जैसे कि हम यहां पे लिखते हैं A double P L E, ये एक ये एक टेक्स्ट है, ठीक है। हम इस टेक्स्ट को डिजाइन कर सकते हैं, इसकी कलर चेंज कर सकते हैं, इसकी आउटलाइन चेंज कर सकते हैं, इसमें जो चाहे कर सकते हैं। दोस्तों ठीक उसी प्रकार से ये जो यहां पर symbol आपको दिखाई दे रहा है, इस symbol को भी आप टेक्स्ट की तरह चेंज कर सकते हैं। ये कोई शेप नहीं है। अगर देखो शेप रहता है तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन ये शेप नहीं है, ये एक प्रकार का टेक्स्ट है जिसको जहां चाहो वहां पर पेस्ट कर सकते हो और जहां चाहो वहां पर यूज कर सकते हो, कलर चेंज कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो, जो करने का रे बाबा। मैं उदाहरण के लिए दिखाता हूं आपको। जैसे मान लीजिए ये आपका कार का symbol है, ठीक है, और मैं इसको सेलेक्ट करूंगा। सेलेक्ट करने के बाद हम कलर में जाएंगे और इसको कर देंगे मान लो ग्रीन, तो इसकी कलर ग्रीन हो गई। अच्छा, अब मैं जाऊंगा बोल्ड, इसको बोल्ड, देखो अभी क्या है, अभी बोल्ड नहीं है, इसको मैं बोल्ड करूंगा। तो बोल्ड करने के लिए हम जाएंगे यहां पर बी पर, ये हमारा बोल्ड हो गया। अच्छा, इटालिक, ये देखो, ये देखो आप, हमने इटालिक करा तो देखो ये तिरछी हो गया। मैं इसको हटाता हूं तो ये देखो सीधा हो गया। समझ में आ रहा है आपको? तो इस तरह से कर सकते हो। अच्छा, और काम करेंगे, अभी सिर्फ मैं डेमो दे रहा हूं, ठीक है, आप, आप इसको यूज करना ही करना, बहुत लोग इसका इस्तेमाल करना नहीं जानते हैं। दोस्तों मैं आपको बताता हूं, जैसे आप मान लीजिए किसी स्कूल का टाइपिंग कर रहे हैं, किसी स्कूल का प्रोजेक्ट बना रहे हैं, तो क्या होता है, कुछ कुछ आपको वहां पर एनिमल का फोटो लगाना पड़ता है, कुछ एप्पल का फोटो, कुछ बनाना का फोटो, है ना, कुछ आपको वहां पर टीवी का फोटो लगाना पड़ता है, कीबोर्ड का, माउस का, हैंड का, कॉलिंग का, या मान के चलिए कि आप Microsoft Word में अपने इंस्टीट्यूट के लिए पोस्टर बना रहे हैं या अपने इंस्टीट्यूट के लिए ई बुक्स बना रहे हैं, आप कुछ भी बना रहे हैं, तो आप दोस्तों मोबाइल नंबर देते हैं ना, आप मोबाइल नंबर तो देते होंगे। तो अगर दोस्तों आप मोबाइल नंबर देते हैं तो वहां पर मोबाइल नंबर के बगल में आप यहां पर क्या कर सकते हो, आप कॉलिंग का यहाँ पे साइन दे सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, ये है मेरा कॉलिंग का साइन, ठीक है। अब मैं जब मोबाइल नंबर दूंगा तो मोबाइल नंबर देते वक्त हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, कॉलिंग का साइन यहाँ पर दे देंगे। आप इसको छोटा कर सकते हो। जिस तरह से एक टेक्स्ट को मैं बार बार बता रहा हूं आपको कि जिस तरह से किसी टेक्स्ट को छोटा बड़ा बोल्ड इटालिक अंडरलाइन वगैरह वगैरह कर सकते हैं, ठीक उसी तरह से आप इस symbol को टेक्स्ट की तरह काम कर सकते हैं। ओके, तो हमने इसको छोटा कर दिया। अब अब हम चाहे तो यहां पर अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं। हमने यहां पर ऐसे ये लिखा, और आपने इस चीज को अक्सर देखा होगा, है ना, मोबाइल का मोबाइल कॉलिंग का साइन होता है, है ना। तो ये आपका सिर्फ डेमो है। मोटरसाइकिल का हो गया, किसी आदमी का हो गया, कूड़ेदान का हो गया, मेढक का हो गया, स्टार हो गया, है ना, कट्टर हो गया, बस ट्रैक इमरजेंसी है, ये देखो। और ये भी देखो, ये जो हैंड का ऑप्शन है इसका भी यूज बहुत होता है। आप मान लीजिए कुछ टाइपिंग कर रहे हो, कुछ पैराग्राफ आप लिख रहे हो, है ना, कुछ पैराग्राफ अगर आप लिख रहे हो तो आप इससे पहले ये लिखते हो, है ना, इससे पहले आप ये लिखते हो, उसके बाद आप यहाँ कुछ लिखते हो, यानी कि नोट में। और ये जो जि, जितना भी मैं यहाँ पर आपको symbol बताऊंगा सारे symbol यूज होता ही है, होना ही होना है। अब आप देखिए ना, कोई भी टेक्स्ट को आप टाइपिंग करते हैं, मैं सबसे पहले अपनी इमेज को थोड़ा सा यहाँ पर छोटा कर लेता हूं ताकि आपको दिखाई दे। ओके, अब देखिए, मान लीजिए आप कुछ लिख रहे हो, आप कुछ लिख रहे हो तो आप ये नोट का साइन दे सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपका डिजाइनिंग और भी बेस्ट तरीके से यहां पर दिखता है। मैं यहां पे कुछ लिखना चाहता हूं, मैं लिखता हूं this is my first videos, ऐसे ही ये हो गया। फिर से आएंगे नीचे, फिर अगला बनाना तो फिर से एक नोट का साइन देंगे, ठीक है। सिर्फ कीबोर्ड में हम एक शॉर्टकट की दबाएंगे, अभी हम आपको, आपको बताया नहीं, मैं बताऊंगा। सिर्फ कीबोर्ड में आपको शॉर्टकट की दबाना है और ये सारा का सारा काम ऑटोमेटिक होना शुरू हो जाएगा, है ना। देखो यहां पर नेक्स्ट लिखूंगा, today is my birthday, birthday, ऐसे एग्जाम्पल के तौर पे। तो आप जितना भी यहां पे कुछ भी लिखोगे तो आप यहां पर एक ऐसा नोट का साइन, इसकी साइज को छोटा भी कर सकते हो, इसकी साइज को आप छोटा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, है ना। और एक नहीं बल्कि यहाँ पे बहुत सारे हैं दोस्तों, बहुत सारे। आप जिस भी तरह का symbol चाहते हो, कुछ भी। अब देखिए एग्जाम्स, जब आ, किसी भी एग्जाम्स में आप देखते हैं, जो बच्चों का एग्जाम होता है वहां पे आ, दिया हुआ रहता है matching, match the following words, है ना, मैच द फॉलोइंग वर्ड्स। तो क्या होता है वहां पे कि एप्पल को एप्पल से मैच करना होता है, इससे उससे मैच करना होता है, तो वहां पे आपको सिंबल यूज करना पड़ता है। क्योंकि देखिए वहां पर अगर शेप यूज करोगे, शेप में बहुत प्रॉब्लम है। किसी भी शेप को अगर आप इंसर्ट करते हैं तो उसकी सेटिंग करनी पड़ती है, रैप टेक्स्ट करनी पड़ती है। लेकिन अगर आप आ, वहां पे टेक्स्ट यूज करते हैं, क्योंकि टेक्स्ट यूज करेंगे और वो symbol आपको दिखाई देगा। ये जो आपके सामने दिखाई दे रहा है ये एक symbol है, लेकिन टेक्स्ट के रूप में लिखा गया है। तो चलिए हम आपको आप बारी बारी से बताते हैं। देखिए मैं सबसे पहले इसको डिलीट कर देता हूं। समझ में आ रहा है आपको? मैं देखता हूं कि आप लोगों की वॉइस ओके। तो एक बात का ध्यान दीजिएगा कि वीडियो डिलीट भी हो सकता है, इसलिए ध्यान से समझिएगा, आप अच्छे से समझिएगा, एंड तक देख लीजिएगा आप। ओके, सबसे पहले देखिए इसी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करना है आपको। अगर किसी भी तरह का symbol आपको लाना है तो ये जो शॉर्टकट की हमने लिख रखा है, इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करना है और सारा काम आपका हो जाएगा। दो तीन तरीके हैं, दो से तीन तरीके हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहले इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करना है आपको, ठीक है। क्या है शॉर्टकट की, क्या है? Alt alt N U M, alt N U M, यानी कि समझिएगा कीबोर्ड में अल्ट बटन दबा करके रखना है, समझ रहे हैं? अल्ट बटन दबा करके रखना है और बारी बारी से एन यू एम प्रेस करना है। ऐसा ना हो कि कंट्रोल शिफ्ट जेड, ऐसे नहीं, अल्ट दबा कर रखिए, है ना, अल्ट दबा करके रखना है और बारी बारी से ये तीनों की प्रेस करना है। अल्ट दबा करके रखना है और एन प्रेस करना है, उसके बाद यू प्रेस करना है, उसके बाद एम प्रेस करना है, लगातार नहीं। अल्ट दबा कर रखो और बारी बारी से एन यू एम प्रेस करिए। मैं आपको दिखाता हूं करके। मैंने कीबोर्ड में अल्ट बटन दबा दिया है, अब हम एन यू एम बारी बारी से प्रेस करेंगे। एन यू एम, हमने एन यू एम प्रेस किया तो आपके पास ऐसा symbol का एक चार्ट ओपन हो जाता है, ठीक है, एक विंडो आता है सिर्फ symbol का। मैं फिर से दिखाता हूं, मैं कीबोर्ड में अल्ट बटन दबा करके रखूंगा और प्रेस करूंगा एन यू एम, बारी बारी से एन यू एम। तो अल्ट बटन दबा करके रखना है और प्रेस करना है N U M, N U M, alt दबा कर करना है और प्रेस करना है एन यू एम। क्लियर है, समझ में आ गया? अब देखिए, अब एक चीज और पूछोगे, सर इतना सारा ऑप्शन कौन यूज करेगा, ए, इतना यूज कौन करे? अरे भाई मैं समझा रहा हूं, शॉर्टकट की भी है। आप शॉर्टकट की के जरिए कॉल का symbol, किसी व्यक्ति का symbol, कार का symbol, किसी भी तरह का symbol हो, आप शॉर्टकट की यूज कर सकते हो और अपने हिसाब से शॉर्टकट की सेट भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि हम बार बार कॉलिंग का साइन यूज करते हैं, आप बार बार कॉलिंग का symbol यूज करते हैं, तो कॉलिंग का जो symbol है ना उसको एक शॉर्टकट की बना लीजिए। जब भी आप उस शॉर्टकट की को दबाएंगे तो ऑटोमेटिक वो symbol टाइपिंग हो जाएगा। समझ में आ रहा है? अब यहां पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहां पर बहुत सारे symbol है। देखिए बहुत सारे symbol है, देखिए क्या नहीं मिलेगा आपको यहाँ पर। मैं कैसे करता हूं मैं आपको सब बताऊंगा। देखो ये देखो कितने सारे symbol हैं यहाँ पे, देख लीजिए। ये डेमो आपको दिखा रहा हूं, देख लीजिए इतने सारे symbol हैं, सोच लीजिए। तो चलिए अब मैं आपको करके दिखाता हूं। सबसे पहला स्टेप, कीबोर्ड में ये वाला बटन दबाना है जो हमने अभी, अभी आपको बताया, alt N U M, alt N U M. जब इस चीज को दबाओगे तो आपके पास ऐसा एक विंडो खुलेगा। और दोस्तों यहां पर एक ऑप्शन होता है फॉन्ट का। ये फॉन्ट वाले में आपको चूज करना है विंडिंग्स। क्या चूज करना है? विंडिंग्स। आप यहां लिख भी सकते हो, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूं, डब्ल्यू I N लिखोगे ना तो ये आ जाएगा। अब मैं आपको दिखा देता हूं, सबसे नीचे जाओगे ना, सबसे नीचे जाओगे इस फॉन्ट में बहुत सारे फॉन्ट्स हैं। अगर आप सबसे नीचे जाएंगे तो डब्ल्यू से जो दिखाई देगा ना, जो डब्ल्यू से मैं दिखाता हूं, दिखाता हूं, देखिए ये वाला, आपको ये वाला याद रखना है, वेब डिंग्स। ये एक फॉन्ट है, वेब डिंग्स, वेब डिंग्स पहला, और दूसरा, दूसरा ये वाला विंग डिंग्स, विंग डिंग्स। काम खत्म, बस ये याद रखना है आपको, ये हमेशा आपको याद रखना है। पहला है वेब डिंग्स, ये एक फॉन्ट का नाम है, ये एक फॉन्ट का नाम है वेब डिंग्स, और ये एक फॉन्ट है विंगडिंग्स, वेब डिंग्स और ये विंगडिंग्स। बस इसको याद रखना है दोस्त, खत्म, और कुछ नहीं करना है। चलिए तो हम जाते हैं पहले वेब डिंग्स में। अब आपको कौन सा पसंद है दोस्तों, आप क्या चाहते हैं? आप चाहते हैं क्या, आप सबसे सबसे ज्यादा क्या यूज करते हैं Microsoft Word में? सबसे ज्यादा आप कौन सा चित्र को, कौन सा साइन को यूज करते हैं? मान के चलिए आप कॉल यूज करते हैं, तो देखिए ये है वेब डिंग्स। आप यहां पे विंग डिंग्स पे जा सकते हैं। यहां पर जब आप विंग डिंग्स 2 में जाएंगे, बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, आपको डब्ल्यू वाला यूज करना। देखिए जैसे वेब डिंग्स हो गया, विंग डिंग्स हो गया, विंग डिंग्स 2 हो गया, विंग डिंग्स आपको 3 हो गया, इसको यूज करना है, ठीक है। तो इसमें से कोई यूज कर लीजिए, वेब डिंग्स किसी में जाइए, बहुत सारे साइन आपको मिलेंगे। तो हम यहाँ पे वेब डिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर मिल रहे हैं, और हम जाएंगे यहाँ से विंग डिंग्स में, इसमें जाएंगे तो यहाँ पर कॉलिंग का ऑप्शन है। ये कॉल वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करिए, जो कॉल वाला जो साइन है आप इस पे क्लिक करिए, और इस पे क्लिक करने के बाद आप नीचे देखिए, नीचे में देखिए क्या दिख रहा है, कैरेक्टर कोड कितना है दोस्तों। यहां पर देखिए, ध्यान से देखिए, कैरेक्टर कोड कितना दिखाई दे रहा है आपको। यही है आपका शॉर्टकट, कुछ नहीं करना है। मैं इतना जो भाषण आपको दिया हूं, मैं इतना समझाया हूं इसलिए कि आप समझ जाएं, बाकी तो काम तो शॉर्टकट की से होगा। इसका शॉर्टकट की क्या है दोस्तों, 41। अब कैसे 41 करेंगे? अब ये 41 क्या है, मैंने आपको दिखाया कि ये इसका कोड है 41। कौन सा कोड? कॉलिंग का कोड 41, याद रखिए 41, कॉलिंग का कोड 41, कॉलिंग का कोड 41। हाँ, आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं, इस पे क्लिक करिए और 41 के जगह पे आप 50 कर लीजिए, जो करने का वो कर लीजिए, यहां पे चेंज भी कर सकते हैं। तो पहले से था 41, आप चाहे तो वहां पर कुछ और कर सकते हैं। तो कॉलिंग का कोड 41, कॉलिंग का कोड 41, कॉलिंग का कोड 41, ये आपको याद हो गया। ओके, अब ये जो कॉलिंग का कोड है 41 है, लेकिन किस फॉन्ट में है, कौन से फॉन्ट के अंदर ये कोड है, बस दोस्त यही दो चीज याद रखना है, किस फॉन्ट में कौन सा साइन है यानी symbol है और उसका कोड क्या, बस खत्म। किस फॉन्ट में कौन सा symbol है और उसका कोड क्या है। तो हम कहां थे, हम थे इस फॉन्ट में, विंग्स डिंग्स में। कहां थे, विंग्स सॉरी विंग डिंग्स में, जो भी प्रोनाउंसिएशन हो I don't know, wing dings, ये है फॉन्ट का नेम और symbol क्या था कॉलिंग का, और शॉर्टकट की है मेरा 41। तो चलिए अब हम इसको लिखते हैं ms word में, हम क्लोज करते हैं, हमने पूरा क्लोज कर दिया। चलो हमने यहां पर क्लोज कर दिया। देखिए अब कैसे लिखेंगे, अब हम आ गए हैं Microsoft Word में। अब हमें कॉलिंग का साइन लगाना है, तो शॉर्टकट की क्या था, कोड क्या था दोस्तों, कोड था 41, कोड था 41, लेकिन फॉन्ट क्या था, तो Wingdings, font Wingdings, code 41, font Wingdings, code 41। Okay, तो हम क्या करेंगे, देखिए होम के अंदर आपको एक फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है। होम के अंदर, होम टैब के अंदर फॉन्ट का ऑप्शन होता है और यहीं पे सर्च करना है वो वाला फॉन्ट जो मैंने बताया, विंगडिंग्स, विंगडिंग्स, यहां पे सर्च करना है। लिखूंगा विंग, देखो आ गया। जैसे आपने डब्ल्यू आई लिखा ऑटोमेटिक आ गया। अब, अब बस आपको इंटर कर देना है, तो ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट हो जाएगा। तो हम इस पे इंटर कर दिए। अब आपका क्या हो गया, विंगडिंग्स फॉन्ट एक्टिवेट हो गया, विंगडिंग्स फॉन्ट एक्टिवेट हो गया। तो कोड क्या था, कोड था 41। ओके, अल्ट के साथ में 41 दबाना है, बस ये याद रखना है। कोड है उसके पहले अल्ट लगा देना है, अल्ट 41, अल्ट 42, अल्ट 43, अल्ट 44, जो भी होगा उसका कोड उसके साथ में अल्ट दबाना है। तो अल्ट दबाकर हम 41 दबाते हैं, अल्ट 41, कॉलिंग का साइन आ गया। याद रखना है फॉन्ट का नाम विंगडिंग्स कोड 41, फॉन्ट का नाम विंगडिंग्स और कोड 41। तो अल्ट के साथ में 41 दबा दिया हमने। फिर से देखते हैं, फिर जाते हैं वहीं, देखो सिर्फ याद करने के लिए हम वहां जा रहे हैं, हम याद करने के लिए वहां जा रहे हैं, वरना जो जो हमें याद है हम डायरेक्ट यहां पर टाइप कर सकते हैं। विंगडिंग्स, मैं तो फिर से समझाता हूं, विंगडिंग्स एक फॉन्ट है और उस फॉन्ट के अंदर बहुत सारे symbol हैं, समझ में आ गया। विंगडिंग्स एक फॉन्ट है और उस फॉन्ट के अंदर बहुत सारे symbol हैं।
तो कोई भी सिंबल आपको टाइप करना होगा तो विंग्स डिंग्स आपको फॉन्ट को ओपन करना होगा। तो हमें याद तो है नहीं, तो याद करने के लिए हमें जाना होगा वहीं पर जो अभी हमने आपको पहले कुछ देर पहले बहुत सारे फॉन्ट्स को दिखाया था। तो शॉर्टकट की क्या था, alt N U M, alt N U M, alt N U M, open हो गया। अल्ट एन यू एम, ये आपका सिंबल का पूरा का पूरा यहां पर जो है विंडो ओपन हो चुका है। अब दोस्तों जिस भी जिस भी फॉन्ट के अंदर, यहां ये है आपका फॉन्ट, यहां पर देख लीजिए, जिस भी फॉन्ट के अंदर जो भी सिंबल आपको लेना है, जिस भी फॉन्ट के अंदर, मान लीजिए मैं किस फॉन्ट में हूं, मैं हूं विंगडिंग्स में, विंगडिंग्स 2, तो इस इस फॉन्ट के अंदर इतने सारे सिंबल हैं। अब इसमें से जो भी सिंबल आपको Microsoft Word में इंसर्ट करना है उसका कोड आपको नीचे दिखाई देगा। जैसे मान के चलिए दोस्तों, आपको यहां पर एक कट्टर का देख लीजिए, एक कट्टर का सिंबल है। इस कट्टर का, अगर आप इस कट्टर को Microsoft Word में इंसर्ट करना चाहते हैं तो इसका कोड क्या दिखाई दे रहा है आपको, 37, 37, यानी कि अल्ट के साथ में 37 दबाएंगे तो ये वाला आपको कटर आ जाएगा। अच्छा, ये हो गया फॉन्ट। और भी फॉन्ट हैं, और भी बहुत सारे फॉन्ट्स हैं, तो हम इसमें और भी यूज करेंगे। हम देखिए यहां पे जाएंगे, सबसे ज्यादा फॉन्ट्स पता है किसमें आएगा, मेन देखो ये वाला वेब डिंग्स, ये है वेब डिंग्स। इस फॉन्ट के अंदर जाएंगे तो बहुत सारे सिंबल मिलेंगे। अब जिस भी सिंबल का आपको कोड देखना है तो नीचे आपको दिख जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो मान लीजिए आपको सबसे ज्यादा, जो सबसे ज्यादा आप सबसे ज्यादा क्या यूज करते हैं, मान लो, मान लीजिए आप यूज करते हैं आ, ओके, आप मान लीजिए ये यूज करते हैं, ये भी है जब आप फॉर्म वगैरह बनाते हैं ना तो फोल्डिंग के लिए दिया जाता है, कटर के लिए, काटने के लिए, या मान लो ये साउंड का, अनाउंसमेंट का, तो ये अगर आपको यूज करना है तो इसका देख लीजिए, इस पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद नीचे आकर देखिए यहाँ पे ये दिखाई देगा कैरेक्टर कोड, ये है 85। साउंड का, अनाउंसमेंट का क्या है कैरेक्टर कोड दोस्तों, कैरेक्टर कोड है 85। क्या है कैरेक्टर कोड? 85। किस फॉन्ट के अंतर्गत आता है, तो फॉन्ट का नाम है वेबडिंग्स और कैरेक्टर कोड है 81। तो हम इसको क्लोज कर लेंगे। बस याद करना है आपको एक बार, सिर्फ तो याद करना है। देखिए अब जाएंगे, देखिए ये आपका फॉन्ट है वेबडिंग्स, पहले से सिलेक्ट है, आप चाहो तो यहाँ पे सर्च कर सकते हैं वेबडिंग्स। कैरेक्टर कोड क्या था, 81, तो अल्ट के साथ में 81 दबाना है, अल्ट 81। शायद कौन से फॉन्ट में थे, ओ विंगडिंग्स में है, और था कौन सा, वेबडिंग्स में, तो थोड़ा सा गलत हो गया। ये वाला फॉन्ट था वेबडिंग्स था, तो हम इसको चूज करेंगे। अब लिखेंगे अल्ट के साथ में 81, ओके, कुछ तो गड़बड़ है, मैं फिर से जाता हूं। हाँ दोस्तों, ये शॉर्टकट की जो आप यूज कर रहे हैं, आप चाहे तो बिना शॉर्टकट की के जरिए आप सिंबल में जा सकते हैं। देखिए हम जाएंगे इंसर्ट में और जाएंगे यहाँ पर सिंबल में और जाएंगे यहाँ पर मोर सिंबल में, आ गए। अब यहाँ से हम चूज करेंगे। मैं देखता हूँ कि कहाँ मैंने गलत करा था। विंगडिंग्स में था वो वाला, हम क्या यूज कर रहे थे, कट्टर यूज करते हो। किस, पहले देखना पड़ा किस फॉन्ट में था, अगर फॉन्ट गलत होगा तो टाइप नहीं होगा। हम थे विंगडिंग्स में और क्या यूज कर रहे थे, कुछ भी मान लो यार, फिर से दिखाते हैं आपको। मान लीजिए कीबोर्ड, ये कीबोर्ड है, फॉन्ट का नाम विंगडिंग्स, कीबोर्ड का साइन, कैरेक्टर कोड 55। ओके, फॉन्ट चूज करते हैं, होम के अंदर विंगडिंग्स हो गया, विंगडिंग्स हो गया, कैरेक्टर कोड था शायद, कितना था कैरेक्टर कोड, अल्ट 31 था, मैं यार भूल जाता हूं यार। क्या यूज करना था मेरे को, विंगडिंग्स, विंगडिंग्स के अंदर यूज करना था हमें कीबोर्ड, फॉन्ट का नाम Wingdings, symbol keyboard, character code 55। Okay, तो अल्ट के साथ में देखो फॉन्ट है विंगडिंग्स, अल्ट के साथ में 51, अल्ट 51। ओ तेरी कुछ तो गड़बड़ है, अल्ट 55, और डिलीट, डिलीट फॉन्ट को मैं देख लेता हूं एक बार फिर से, आप अच्छे से देख लीजिएगा। विंगडिंग्स सही है, अल्ट 55, कोई बात नहीं, मैं दोबारा कोई और यूज करता हूँ, कभी कभी हो सकता है भाई। सिंबल में जाएंगे, मोर सिंबल में जाएंगे, और ये है मेरा, ये फॉन्ट का नाम है विंगडिंग्स 2, और यहाँ पे मैं यूज करूंगा ये, ये टाइम वाला सिंबल, टाइम वाला सिंबल, और फॉन्ट का नाम विंगडिंग्स 2, कोड है 135, 135, 135, फॉन्ट है विंगडिंग्स 2, हो गया। वरना मैं नीचे जाकर देखता हूँ भाई कुछ, सबसे नीचे भी डायरेक्ट ऐसे भी जाकर आप सिलेक्शन कर सकते हो डब्लू से।
विंगडिंग्स 2 भाई 155 हो क्या गया है, आप ट्राई कर लेना भाई, कुछ भी हो सकता है हमारे पीसी में। ओके, और हाँ एक चीज और कर सकते हैं आप, आप सिंबल में जा करके यहाँ पे आप चाहे तो यहाँ पे देखिए शॉर्टकट की का ऑप्शन है, यहाँ पे देखिए शॉर्टकट की देख लीजिए, आप यहाँ शॉर्टकट की भी यूज कर सकते हैं। मैं देखता हूँ यहाँ पे आप चाहते हैं कि बिना कोई फॉन्ट यूज किए, जैसे मान लीजिए कि आप नहीं चाहते हैं कि हम फॉन्ट यूज करें, कभी-कभी ऐसा होता है आप ये नहीं चाहते हैं कि कोई फॉन्ट यूज करे, आप चाहते हैं कि शॉर्टकट की के जरिए हम कॉलिंग का साइन, घड़ी का साइन, कटर का साइन, हैंड का साइन, आप किसी भी तरह का साइन जो चाहते हैं वो कीबोर्ड शॉर्टकट की के जरिए करते हैं, करना चाहते हैं, कीबोर्ड शॉर्टकट के जरिए करना चाहते हैं, तो हम शॉर्टकट की का यूज कर सकते हैं। देखिए मान के चलिए मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूं मान लो कॉलिंग का साइन, तो हम इस पर क्लिक करेंगे, कॉलिंग, कोई फॉन्ट इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस कहीं भी कभी भी Microsoft Word के अंदर शॉर्टकट की दबाएंगे और ये कॉलिंग आ जाएगा। तो इस पर क्लिक करिए और नीचे आइए और यहाँ पे आएगा शॉर्टकट की, तो आप शॉर्टकट की पे क्लिक करिए और यहाँ पे आएगा आपको देखो press new shortcut key, press new shortcut key किसके लिए, तो कॉलिंग के लिए, symbol का नाम है कॉल, कॉलिंग के लिए। तो दोस्तों अगर आप उतना झंझट नहीं लेना चाहते हो, जैसे अभी मैंने बोला पहले फॉन्ट चूज करो उसके बाद कोड डालो, है ना, दो, दो स्टेप है। पहले आप तो फॉन्ट को चूज करिए, फॉन्ट को चूज करने के बाद आपको कोड डालना होगा। लेकिन दोस्तों अब कुछ नहीं करना है, अब कुछ भी नहीं करना है, अब खुद से आप शॉर्टकट की लगा दो। जैसे आप सबसे ज्यादा कॉलिंग का साइन यूज करते हो, symbol यूज करते हो, तो कॉलिंग का हम यहाँ पे प्रेस न्यू कीबोर्ड शॉर्टकट, तो जो आप कीबोर्ड में अभी बटन दबाओगे वो इसका शॉर्टकट की बन जाएगा। कीबोर्ड में जो बटन आप प्रेस करोगे, अगर कंट्रोल प्रेस करोगे तो कंट्रोल यहां पर दिखाई देगा। तो कीबोर्ड में जो शॉर्टकट की आपको लगाना है वो लगा सकते हो। तो मैं यहां पे लगाता हूं, कीबोर्ड में मैं दबाऊंगा, कंट्रोल दबा रहा हूं, आप अपने अनुसार लगाइए। अब दोस्तों एक चीज आप गलती मत करिएगा, कंट्रोल सी से कॉपी होता है तो आप सोचेंगे कि कंट्रोल सी इसका शॉर्टकट की बना लेंगे, यानी कि कॉलिंग का आप जो शॉर्टकट की बनाना चाहते हैं वो ये चाहते हैं कि जब कीबोर्ड में हम कंट्रोल के साथ में सी दबाएं तो ये कॉल वाला symbol आ जाए, तो गड़बड़ हो जाएगा ना, क्योंकि कंट्रोल सी से तो कॉपी होता है, कंट्रोल सी से कॉपी होता है, तो ये गड़बड़ हो जाएगा। तो आपको ऐसा कीबोर्ड शॉर्टकट बनाना है ना कि जो न्यू हो, जो पहले से Microsoft Word में ना हो। अब कंट्रोल सी बना लेंगे तो कंट्रोल सी से कॉपी होता है, कंट्रोल भी बना लेंगे तो कंट्रोल भी से पेस्ट होता है, कंट्रोल पी बना लेंगे तो कंट्रोल पी से प्रिंट होता है, तो गड़बड़ हो जाएगा। तो कुछ नया शॉर्टकट की बना लीजिए, तो जैसे बना लीजिए, कीबोर्ड में प्रेस करिए control shift A, control shift two, control shift five, control shift three, control shift one, ऐसे दबा सकते हो, है ना। ये एक चीज और है, हाँ, कंट्रोल वन दबा सकते हो, कंट्रोल टू दबा सकते हो। तो मैंने कीबोर्ड में कंट्रोल वन दबाया, यहां पे कंट्रोल वन दबा सकते हो या कंट्रोल टू। मैंने कीबोर्ड में कंट्रोल फाइव दबाया, लेकिन देखो नम लॉक दबाया इसलिए नम आ गया, तो फिर मैं बैक कर लेता हूं। आप जो भी लिखोगे वो बन जाएगा। कीबोर्ड में हम कंट्रोल बटन दबाएंगे तो यहां पे कंट्रोल बन जाएगा। तो हम कंट्रोल के साथ में क्या दबाएंगे, क्या दबाएंगे, कंट्रोल एट, कंट्रोल एट दबा दिए। हमने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन दबा करके रखा, उसके बाद कीबोर्ड में एट बटन दबाया तो यहां पर दिखा दिया कंट्रोल एट। मैंने लिखा नहीं है, अगर आप सोच रहे हो कि यहां पे हम लिख सकते हैं तो लिखना नहीं होता है, आप लिख नहीं सकते हो। आप जो कीबोर्ड में बटन दबाओगे वो इसका शॉर्टकट बन जाएगा। मैं दिखाता हूं, मैंने कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ में एट बटन दबाया, मैंने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन के साथ में एट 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 बटन दबाया, तो कंट्रोल एट दबाया तो यहां पर दिखा दिया कंट्रोल एट, यानी ये इसका शॉर्टकट की है। किसका? कॉलिंग का शॉर्टकट की कंट्रोल एट हो गया। अब कर देना है यहां पे असाइन, क्या है दोस्तों, असाइन कर देना है यहां पे, काम हो गया खत्म। अब आपको कोई झंझट नहीं लेना है कि भाई फॉन्ट चूज करो, कोड डालो वगैरह वगैरह, कुछ भी नहीं करना है। बस कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ में एट बटन दबाना है। आप कुछ भी काम करो, I don't care, आप कुछ भी काम करो। सॉरी, ये मान लीजिए मैं कुछ टाइप कर रहा हूं, मैं कुछ टाइप कर रहा हूं, मुझे यहां पर कॉलिंग का साइन देना है, इसके नीचे मान के चलिए कि इसके नीचे मुझे कॉलिंग का साइन देना है, तो क्या दबाएंगे दोस्तों, अल्ट के साथ में एट, अल्ट के साथ में eight, sorry sorry sorry, control के साथ में एट, कंट्रोल के साथ में एट, कंट्रोल एट, आ गया कॉलिंग का साइन, नो प्रॉब्लम। तो आई होप कि इस ये मेथड आपको काफी पसंद आया होगा। वो तो आप यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वो जो वाला मैंने बताया ना कि पहले फॉन्ट उसके बाद कैरेक्टर कोड, तो ये बढ़िया है। जहां जहां दिल करे, no font change, no prop, कुछ भी नहीं करने का रे बाबा, कहीं पे काम करिए, जहां पर दिल करे कि कॉलिंग का साइन लगा दे तो कंट्रोल एट दबा दो, कंट्रोल, और ये परमानेंटली बन गया। ये जब तक आप Microsoft Word को डिलीट नहीं करोगे तब तक ही रहेगा। और हाँ, आप चाहो तो Microsoft Word को आप यहां पर अपने ईमेल आईडी से यहां पर लॉगिन कर सकते हो ताकि ये डिलीट ना हो, आपको बता दी, ठीक है।
जहां पर कीबोर्ड में कंट्रोल के साथ में एट बटन दबाओगे, ये जितने बार कंट्रोल एट दबाओगे उतने बार कॉलिंग का साइन आएगा। तो ये मेथड सही लगा आपको और मेरे को भी यही लगता है। अच्छा चलिए कोई और शॉर्टकट की बनाते हैं, कोई और शॉर्टकट की हम बनाते हैं। फिर से जाएंगे इंसर्ट में, फिर से जाएंगे यहाँ पर symbol में, मोर symbol में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों मैं बार बार आपको बता रहा हूँ कि जितने भी तरह के symbol हैं, जितने भी तरह के symbol हैं वो यही तीन से चार फॉन्ट के अंदर हैं, यही तीन से चार फॉन्ट के अंदर। जैसे देखिए पहला फॉन्ट है वेबडिंग्स, दूसरा है विंगडिंग्स और तीसरा है विंगडिंग्स टू और चौथा है विंगडिंग्स थ्री। यही तीन से चार ऐसे फॉन्ट हैं जिसके अंदर बहुत सारे symbol हैं, बहुत सारे साइन हैं। तो कोई भी चूज करिए, आपको जिसमें मिल जाए। आप बिल्ली खोज रहे हो और बिल्ली आपको वेबडिंग्स में मिल जाए, बिल्ली आपको विंगडिंग्स में मिल जाए, जिस भी फॉन्ट के अंदर जो symbol आपको मिल जाए उसको आप keyboard shortcut में बदलना चाहते हैं कि जैसे ही हम उस keyboard shortcut की को दबाएं तो वो हमारा टाइप हो जाए। अब देखिए ना दोस्त, फ्लैग यूज करना चाहते हो, बुक का साइन यूज करना चाहते हो, टेलीफोन का साइन, कटर का साइन यूज करना चाहते हो, तो जिसका शॉर्टकट की आपको बनाना है, जैसे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है ये हैंड वाला साइन है ना, ये हैंड वाला साइन, अगर ये वाला साइन अगर आपको यूज करना है और बार बार आप यूज करेंगे ही करेंगे तो आप इसका शॉर्टकट की बना लीजिए। तो इस पर क्लिक करिए और नीचे आइए और सॉरी नीचे यहाँ पे इस पर क्लिक करिए और इस लेफ्ट साइड में आइए, नीचे लेफ्ट साइड में नीचे ये ऑप्शन आएगा, देखो लेफ्ट साइड में नीचे आएगा शॉर्टकट की है ना, तो इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे देखिए आएगा प्रेस न्यू शॉर्टकट की। तो यहाँ पर आप जो दबाएंगे कीबोर्ड में वो शॉर्टकट बन जाएगा। हम क्या बना रहे हैं, हैंड का। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ऐसे अगर आप दिमाग लगा सकते हैं कि क्या दबाएं क्या दबाएं कि मतलब यार याद रहे याद रहे, तो hand hand hand, hand H से होता है, hand H A N D, hand होता है एच से, हैंड का पहला कैरेक्टर एच ओ, तो क्या करते हैं कंट्रोल शिफ्ट एच कर देते हैं, control shift H, control shift H keyboard में आप दबा दीजिए कंट्रोल शिफ्ट एच और कर दीजिए यहां पर असाइन और बस इसको कर दीजिए क्लोज, इसको भी कर दीजिए क्लोज। अब आप Microsoft Word में कभी भी कहीं भी किसी मोड में कहीं मन करे तो आप कुछ नहीं करना है, आपको यहां पर दबाना है control shift H, control shift H, control shift H, hand आ गया। तो जो जो आपको लगता है कि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है उसको आप keyboard shortcut बना लीजिए और जहां यूज करना है वहां आप keyboard shortcut दबा दीजिए, कहानी खत्म। I hope I hope आपको आज मैंने कुछ अलग चीज़ें आपको सिखाया होगा, अगर सिखाया है तो हमें सपोर्ट करिए ताकि आगे की क्लासेस मैं ले सकूं इसी जुनून से। तो सपोर्ट करना आपका काम है। और बाकी की वीडियोस हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ये Microsoft Word की बारहवीं वीडियो है, बाकी की जो ग्यारह वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप जाकर बाकी की धमाकेदार वीडियोस को देख सकते हैं इसी तरह से। और कल की वीडियो में आपको आना है, देखो टाइम से पहले आना है। मैं लाइव जो है आठ बजे कर देता हूं, लेकिन इससे पहले आपको दो तीन मिनट पहले आ जाना है कि अगर मिस करोगे वीडियो डिलीट हो जाता है। कोई गारंटी नहीं है कि ये वीडियो मेरे चैनल पर रहे, रह जाता है, लेकिन कोई गारंटी नहीं मैंने लेता हूं, क्योंकि मैं, मैंने, मैंने बहुत सारे वीडियोज को डिलीट भी किया है। ओके, तो कल का टॉपिक देख लीजिए ताकि आप इसको शेयर करें। कल का टॉपिक हमारा रहेगा, ओके मैं दिखाता हूं कल का टॉपिक, शायद मेरे यूट्यूब के ऊपर आपको दिखाया गया होगा, शेड्यूल कर दिया, कल का लाइव हमने शेड्यूल कर दिया है। कल का टॉपिक मैं आपको दिखाता हूं, मैंने, मैंने ओके देख लीजिए ताकि आपको भी आ, मतलब कल आने में जो है ना आप विलंब ना करें भैया। कल का टॉपिक दिखाते हैं, बहुत ही धांसू टॉपिक कल का, एवरीडे कोई धांसू टॉपिक हम देते ही हैं आपको, तो कल हम कुछ और धांसू टॉपिक देंगे आपको। पता नहीं कहाँ पर वो चला गया यार वो थंबनेल। आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर विजिट करिए, वहाँ पर शेड्यूल किया हुआ है और वो टॉपिक है मेरे हिसाब से, मैं बस जस्ट विजिट कर रहा हूँ अपने चैनल पे। हाँ टॉपिक है, कल का टॉपिक है how to download and install a stylish festival font. हाँ ये वाला फॉन्ट। अब देखो तो कुछ कुछ गजब की चीजें अभी दिखाने वाला हूं Microsoft Word के अंदर, गजब की चीजें मैं दिखाऊंगा आपको, गजब की चीज मैं आपको दिखाने वाला हूं, गजब की चीज दिखाऊंगा, गजब गजब गजब। देखो लव यू मैं दिखाता हूं, subscribe subscribe, oh my god, red करेंगे तो रेड होगा, सब्सक्राइब उत्तरी, ये कैसे टाइप करेंगे Microsoft Word के अंदर। ओके लाइक, अभी रुको जरा, शेयर, ये कल की वीडियो में आपको मिलने वाली है। लाइक कलर भी चेंज कर सकते हैं, इसकी आउटलाइन भी बदल सकते हैं। ओ माय गॉड, इतने मस्त मस्त फॉन्ट जो है ना बहुत ज़्यादा यूज होता है गाने वाले थंबनेल पे, है ना, या डीजे मिक्सिंग वाले थंबनेल पे, या फेस्टिवल वाले पे, जैसे कि हैप्पी न्यू ईयर है ना, हैप्पी न्यू ईयर है, happy Diwali, happy happy happy, तो ये ज़्यादा मस्त लगता है इस फॉन्ट को यूज करोगे। और ये फॉन्ट Microsoft Word के अंदर नहीं बल्कि Corel Draw, Photoshop, page maker, Excel, PowerPoint, Publisher, Access, किसी भी सॉफ्टवेयर में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इस फॉन्ट को लिख सकते हैं, क्योंकि जो फॉन्ट हम आपको देंगे ये आपके पूरे पीसी में, आपके पूरे लैपटॉप में इंस्टॉल हो जाएगा और उसको किसी भी सॉफ्टवेयर में आप जा करके यूज कर सकते हो, कोई आपको दिक्कत नहीं होगा। तो है ना मज़ेदार चीज़, ठीक है। चलिए, सो आज के लाइव सेशन से जुड़ने के लिए, क्लास करने के लिए थैंक यू। कल फिर।